हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप EPFO मेंबर्स हो तो दोस्तों आपको जो EPFO की तरफ से जो पाँच साल में मिल रहा है सबसे कम ब्याज, इसके बारे में आज मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ। दोस्तों जो आपको ब्याज मिलता था वह अब कम कर दिया है EPFO द्वारा, तो उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। दोस्तों आपको इसकी पूरी जानकारी कि आपके PF के पैसे पर कितना आपको ब्याज मिलता है और क्या साल में कितना कितना ब्याज मिला था, कौन से साल में कितना मिला था, उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। दोस्तों वीडियो के अंत तक पूरा बने रहिए, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा समझ में आएगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि जो EPFO के द्वारा जो पाँच साल में मिल रहा है सबसे कम ब्याज, जाने ब्याज दर उसकी क्या थी और अब क्या है उसकी, अब आपके पूरा डिटेल से इसको बता देते हैं। दोस्तों नई दिल्ली रिटायरमेंट फंड का प्रबंधन वाले कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO इस वक्त पिछले पाँच साल में सबसे कम ब्याज दे रहा है। 2019-20 के दौरान यह ब्याज दर आठ पॉइंट पचास फीसदी है। यह ब्याज दर पिछले पाँच साल में सबसे कम है। इस फंड में कर्मचारी के वेतन से पैसा कटने के बाद जमा होता है। यह पैसा कर्मचारी को उसके रिटायरमेंट पर दिया जाता है, लेकिन इस पर कम ब्याज का असर उसके रिटायरमेंट के बाद के जीवन पर पड़ता है। फिलहाल EPFO के पाँच करोड़ सदस्यों के बारे में किस प्रकार से EPFO निभाता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जानिए कितना मिला है ब्याज। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO जैसे ही इन ब्याज दरों को बदलने की घोषणा करता है, उसके बाद एक परिपत्र के माध्यम से अपने क्षेत्रीय कार्यालयों को आदेश देकर यह ब्याज के हिसाब से गणना को कहता है। अब आपको बता दें वित्त वर्ष 2015-16 में यह ब्याज दर आठ पॉइंट अस्सी फीसदी थी। अब वित्त वर्ष 2016-2017 में यह ब्याज दर आठ पॉइंट पैंसठ फीसदी थी। वित्त वर्ष 2017-18 में यह ब्याज दर आठ पॉइंट पचपन फीसदी थी। वित्त वर्ष 2018-19 में यह ब्याज दर आठ पॉइंट पैंसठ फीसदी थी। और बात कर लेते हैं वित्त वर्ष 2019-20 में यह ब्याज दर अब आठ पॉइंट पचास फीसदी थी। इस प्रकार आप खुद ही देख जान सकते हैं कि उसके पाँच साल की सबसे कम ब्याज दर EPF के सदस्यों को दी जा रही है। अगर आप एक PF मेंबर से आपका भी किसी कंपनी या संस्था में पैसा कटता है PF द्वारा, तो EPFO से दिक्कत किसी प्रकार की अगर आपको आती है तो आप किस प्रकार से उसकी शिकायत कर सकते हो। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO से अगर कुछ दिक्कत हो तो अब ऑनलाइन शिकायत दर्ज कर सकते हैं। EPFO वेबसाइट पर EPF निकासी, EPF खाते में ट्रांसफर, ई केवाईसी,
मामलों से इस तरह की शिकायत को दर्ज करा कर इनका समाधान ले सकते हैं। हालांकि शिकायत को दर्ज कराने के लिए यूनिवर्सल अकाउंट नंबर या पीपीएफ नंबर होना जरूरी है। यह है epf की वेबसाइट, जो epf पोर्टल होता है उस पर जाकर आप ग्रीवेंस एक पोर्टल होता है उस पर जाकर आप अपने शिकायत दर्ज कर सकते हैं। pf से संबंधित जो भी शिकायत हो दर्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।